Uh, hello everyone, welcome back to my YouTube channel Hotspot Study. I am Moin Zarun. I welcome you all on Hotspot Study and hope that you have subscribed our YouTube channel for content like this. So so, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सब्सक्राइब कर लें अगर आप इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हैं और इस तरह की वीडियोस आप देखना चाहते हैं, ठीक है। सो, <clears throat> आज हम लोग Jamia Millia Islamia BA HONS PERSIAN का पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। मैं बितरतीब आप लोगों को सॉल्व करवाऊंगा। सबसे पहले 2021 का कराऊंगा, फिर 2020 का, फिर 2019 का, फिर 2018, फिर 2017, फिर 16। ओके, तो 6 साल के बितरतीब मैं आप लोगों को कराऊंगा। इससे पहले मैं आप लोगों को BA HONS URDU Jamia Millia Islamia और BA HONS ARABIC Jamia Millia Islamia के 6 साल के पेपर सॉल्व करा चुका हूं। अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो आप उनको जाके देख सकते हैं प्ले लिस्ट में, ठीक। सो, देखिए, मेरा एक तरीका है, जब भी मैं पढ़ाता हूँ, चाहे कोचिंग के अंदर पढ़ाऊँ या फिर यूट्यूब पे वीडियोस बनाऊँ, तो वहाँ पे मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश करता हूँ, एडिशनल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। सो, जहाँ जहाँ मैं आपको एडिशनल नॉलेज दूँ, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दूँ, तो वहाँ वहाँ आप उसको नोट डाउन कर लीजिए, अपनी डायरी में लिख लीजिए, ठीक है। बिकॉज इस तरह की जो नॉलेज है, इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है, वो आपको एग्ज़ाम में ज़रूर कामयाब ज़रूर कामयाब करेगी, ठीक है। देखिए, कोई भी क्वेश्चन पेपर जब आप सॉल्व करते हैं तो उसको सॉल्व करने का जो तरीका होता है वो ये होता है कि आप चारों ऑप्शन देखें, क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करें। ऐसा नहीं कि आपने एक ऑप्शन देखा उसके बाद आप निकल गए, आपने मतलब यहाँ पे देख लिया कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये इकबाल ने लिखा है, फिर आप दूसरे क्वेश्चन पे आ गए, तो ये क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने का तरीका ही नहीं है। आप चारों ऑप्शंस को देखिए, ठीक है, और उन चारों ऑप्शंस का रिप्लाई देने की कोशिश करिए, उन पे मेहनत कीजिए अगर आपसे कोई क्वेश्चन किसी भी आ, किसी भी ऑप्शन का आंसर नहीं आता है, ठीक। सो आइए स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। और इस तरह की जितनी भी वीडियोस होती हैं, देखिए आप इन वीडियोस को शेयर करिए, ठीक है। आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा हमें मतलब और दूसरे बच्चों को इससे फ़ायदा होगा, ठीक। So before starting the video let me announce that अगर आप लोग Jamia Millia Islamia BA HONS ARABIC and Urdu की कोचिंग करना चाहते हैं तो हमारी uh, हमारी कोचिंग के अंदर एक ऑफ़र चल रहा है। 25 मई से पहले पहले जो लोग, जो भी बच्चे मतलब उस बैच को ज्वाइन करेंगे, चाहे वो उर्दू का करें या अरबिक का करें, तो हम लोग उन्हें ट्वेंटी परसेंट से लेके थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है। और आप तमाम लोग जानते हैं कि मिनिमम हमारे यहाँ फ़ीस है और उस फ़ीस पे भी हम लोग मतलब डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है। सो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो 25 मई से पहले पहले ज्वाइन कर सकते हैं, या और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैं अपना नंबर डाल दूँगा, वहाँ पे आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मतलब कॉलिंग के थ्रू, ठीक है। Okay, let's start the video. Let's start this 2021 uh, question paper of JMI BA HONS PERSIAN. So पहला यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है हु रोट सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये किसने लिखा है? मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। <clears throat> देखिए, जो अल्लामा इकबाल हैं, सो अल्लामा इकबाल की वफ़ात होती है 1938 के अंदर, ठीक। इन्होंने मतलब बहुत ही अहम और मशहूर इनकी किताबें हैं। अगर आप शायरी की बात करें तो शायरी के अंदर इन्होंने बहुत अहम और इम्पोर्टेंट किताबें लिखी हैं और वो इम्पोर्टेंट किताबें आपसे एग्ज़ाम में भी पूछी जाती हैं, चाहे आप BA HONS URDU की बात करें या अरबिक की बात करें या पर्शियन की बात करें या इस्लामिक स्टडीज़ की बात करें, ठीक है। सो इनकी जो मशहूर किताबें हैं अगर मैं आपको बतलाऊँ तो उनमें सबसे पहला जो नाम आता है वो बाले जिब्राइल का, ठीक है। बाले जिब्राइल, ज़रब कलीम, अरमगान हिजाज़, ये तीन बहुत ही फेमस और मशहूर किताबें हैं। बाले जिब्राइल लिखते रहिए, बाले जिब्राइल, ज़रब कलीम, अरमगान हिजाज़, ठीक है। ये तीन मशहूर किताबें हैं जो इनकी मतलब, अ, मोस्टली एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती हैं। इसके अलावा इनकी कुछ नज़में हैं जो इन्होंने मशहूर नज़में लिखी हैं वो एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती हैं। जैसे अगर आप देखें तो मकड़ी और मक्खी, ठीक है, मकड़ी और मक्खी ये पहली नज़्म, परिंदा और जुगनू दूसरी नज़्म, माँ का ख्वाब तीसरी नज़्म, लाला सहरा ये चौथी नज़्म और शिकवा जवाब शिकवा ये पांचवी नज़्म, इबलीस की मजलिस शूरा छठी नज़्म, साक़ी नामा ये सातवीं नज़्म। ये सात नज़में हैं और इसके अलावा और भी नज़में हैं, आप गूगल कर सकते हैं। तो ये सात इंपॉर्टेंट नज़में हैं। एक बार मैं और रिपीट करता हूँ, मकड़ी और मक्खी, परिंदा और जुगनू, माँ का ख्वाब, लाला सहारा, शिकवा जवाब शिकवा, इबलीस की मजलिस शूरा और साक़ी नामा। ओके, देखिए इसके अंदर एक ऊपर यहाँ पे नाम लिखा हुआ है मोहम्मद अली। तो मोहम्मद अली से रिलेटेड, अ, जो क्वेश्चन बनता है एग्ज़ाम के अंदर वो ये बनता है कि, अ, खिलाफत मूवमेंट को स्टार्ट किसने किया था, ठीक। सो खिलाफत मूवमेंट को जो स्टार्ट किया था वो अली बिरादरान ने किया था, मोहम्मद अली जौहर एंड शौकत अली, ठीक है। सो इन दोनों भाइयों ने मिलके खिलाफत मूवमेंट को स्टार्ट किया था 1919 के अंदर। बाद में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और बाकी दूसरे लीडरान भी इसमें शामिल हो गए थे इस खिलाफत मूवमेंट में, ठीक है। सो 1919 से 1924 तक ये खिलाफत मूवमेंट चला था और इसके जो मतलब इसको जो लीड कर रहे थे वो अली बिरादरान थे, मोहम्मद अली एंड शौकत अली, ठीक है। बाद में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू और बकिया सियासी लीडरान इसमें शामिल हो गए थे, ठीक है। इसका जो मकसद था वो मकसद ये था कि जो उस्मानिया सल्तनत थी टर्की के अंदर, जो उस्मानिया सल्तनत थी, जो ओटोमान एम्पायर था टर्की के अंदर, तो उसको कोऑपरेट किया जाए, उसकी मदद की जाए, उसको ताउन किया जाए, ठीक है। वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद जो उस पर सैंक्शंस लगाए गए थे तो उन सैंक्शंस को हटवाया जाए, ठीक है। सो ये मतलब पूरा सिनारियो है। मोहम्मद अली से देखिए हम लोगों ने कितनी सारी चीज़ें निकालनी। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो महात्मा गांधी, देखिए जो महात्मा गांधी हैं तो इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनता है, पहला तो आप ये याद रखें इनके बारे में फैक्ट के इनकी जो किताब है my experiments with truth, my experiments with truth, ये इनकी मशहूर किताब है जिसके बारे में इन्होंने जो इनके आप कह सकते हैं जो एक्सपीरियंस हैं तजर्बात से रिलेटेड या सच्चाई की जो बातें इन्होंने इसमें बयान की हैं बहुत ही अमेजिंग है, ठीक है। इस किताब का जो उर्दू में जो तर्जमा किया गया है वो डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन ने किया है और उस उर्दू तर्जमे वाली किताब का नाम है तलाश हक। ओके, तो गांधी जी का नाम आया है तो देखिए गांधी जी 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को इनकी पैदाइश है। <clears throat> तो बहुत बार इनकी पैदाइश के बारे में और डेट ऑफ बर्थ के बारे में मतलब question, date of birth and जो वफ़ात की जो डेट है उसके बारे में क्वेश्चन बनते हैं। सो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी पैदा होते हैं पोरबंदर जो कि गुजरात के अंदर है, वहाँ पे इनकी पैदाइश होती है। और उसके बाद अगर आप देखें तो इनका जो फुल नेम है वो मोहनदास करमचंद गांधी है और इनको फादर फादर ऑफ नेशन भी कहा जाता है, मोहनदास करमचंद गांधी को फादर ऑफ नेशन, ठीक। इसके अलावा अगर आप देखें <clears throat> तो इन्होंने जो मूवमेंट्स चलाए हैं या जिन मूवमेंट की वजह से इनको शोहरत मिली है, ठीक है। देखिए there are various people who have played a significant role in India's freedom. उनमें मोहनदास करमचंद गांधी का नाम है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं, अली बिरादरान हैं या भगत सिंह हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। सो अगर आप देखें तो गांधी जी ने भी बहुत सारे मूवमेंट चलाए हैं जिन मूवमेंट्स का मकसद सिर्फ इंडियन पीपल को आज़ादी दिलाना था, ठीक। सो गांधी जी अफ्रीका, साउथ अफ्रीका के अंदर वकालत की पढ़ाई कर रहे थे। उसके बाद वहाँ से पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद और लॉ की डिग्री लेने के बाद ये इंडिया आए थे। उन्नीस सौ पंद्रह और 1916 का वो ज़माना था जिसमें मतलब ये इंडिया में आए थे। उसके बाद इन्होंने इंडियन पीपल को इंडियन पीपल को फ्रीडम दिलवाने के लिए, आज़ादी दिलवाने के लिए, स्वतंत्रता दिलवाने के लिए बहुत सारे मूवमेंट चलाए। तो उनमें से जो मशहूर मूवमेंट जो एग्ज़ाम में आते हैं उनको आप लिख लीजिए। पहला जो मूवमेंट इन्होंने चलाया था 1917 के अंदर, वो चंपारण मूवमेंट के नाम से जाना जाता है, चंपारण मूवमेंट, ठीक। दूसरा जो इन्होंने मूवमेंट चलाया था वो खेड़ा मूवमेंट है 1918 के अंदर, खेड़ा मूवमेंट 1918 के अंदर इन्होंने चलाया था, ठीक है। उसके बाद खिलाफत मूवमेंट में भी इन्होंने शिरकत की थी जो 1919 से 1924 तक चलता है, जिसको अली बिरादरान ने स्टार्ट किया था। सो खिलाफत मूवमेंट इन्होंने चलाया उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ बीस में, ठीक है। उसके बाद नो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इन्होंने उसमें भी शिरकत की 1920 के अंदर। फिर उसके बाद जो पांचवा इन्होंने जो मूवमेंट चलाया था जिसकी वजह से इन्होंने ज़्यादा फेमस हासिल की थी वो है डांडी मार्च, साल्ट मार्च, जो इन्होंने अहमदा गुजरात के अंदर चलाया था 1930 के अंदर। उसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट है जो इन्होंने 1942 के अंदर चलाया था, ठीक है। तो इतने सारे मूवमेंट है, इतनी सारी तहरीकें इन्होंने चलाई थी। चंपारण मूवमेंट 1917, खेड़ा 1918, खिलाफत मूवमेंट 1919 1920, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920, डांडी मार्च 1930।
क्विट इंडिया मूवमेंट 1942। ओके, सो इतना सारा मतलब आप गांधी जी के बारे में याद रखें। आई थिंक, uh, 10-15 क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बतला दिए, ठीक। उसके बाद लास्ट यहाँ पे जो नेम है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू का है। सो पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में आपको क्या याद रखना है, इनकी जो दो मशहूर किताबें हैं वो आपको याद रखना है, ठीक। सो इनकी जो मशहूर जो दो किताबें हैं, एक, आ, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री है, ठीक है, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री एक आपको ये याद रखना है, ठीक है। और उसके अलावा जो दूसरी किताब है वो वर्ल्ड हिस्ट्री के नाम से है। तो ये दो किताबें आपको इनकी याद रखना है। बाकी इनके बारे में अगर आपको और पढ़ना हो तो आप गूगल कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद सेकंड जो हमारे पास क्वेश्चन है, who said child is the father of man, किसने ये कहा था कि child of, uh, child is the father of man है? ये कहा था विलियम वर्ड्सवर्थ ने। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद, अ, तीसरा क्वेश्चन है, the first, uh, women ruled over on the throne of Delhi was, वो कौन, कौन सी पहली खातून है जिन्होंने मतलब दिल्ली पे सबसे, uh, सबसे पहले मतलब हुकूमत की थी? तो देखिए इंडिया के अंदर एक ही ऐसी खातून है जिनको फर्स्ट एंड लास्ट कहा जाता है और उन्होंने मतलब, अ, गद्दी संभाली थी, वो बादशाह बनी थी, वो है रज़िया सुल्ताना या रज़िया बेगम, ठीक है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। रज़िया सुल्ताना ये अल्तमश की बेटी थी और इनका ताल्लुक है वो सिलैब डायनेस्टी से है। और ये सिलैब डायनेस्टी आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? दिल्ली सल्तनत के अंदर जो फर्स्ट डायनेस्टी थी वो सिलैब डायनेस्टी थी, ठीक है। सो रज़िया सुल्ताना अल्तमश की बेटी हैं। अल्तमश ये दूसरे मतलब बादशाह, बादशाह हैं सिलैब डायनेस्टी के अंदर। उसके बाद अल्तमश के बाद इनकी बेटी बनती हैं रज़िया सुल्ताना, लेकिन रज़िया सुल्ताना से हुकूमत छिन जाती है, इनके जो भाई हैं वो इनसे मतलब हुकूमत ले लेते हैं, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, अ, अ, चौथा question, Akbar was born in, Akbar कहाँ पैदा हुआ था? तो अकबर की जो पैदाइश है वो अमरकोट के अंदर है। अमरकोट पहले तो मतलब ये इंडिया के अंदर आता था जब इंडिया पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था, बट राइट now ये आपको आ, पाकिस्तान के अंदर मिलेगा, जो सिंध वगैरह का जहाँ पे इलाका है, ठीक। सो अकबर जो है ये हुमायूं के बेटे हैं और हुमायूं किसके बेटे हैं? बाबर के बेटे हैं, ठीक। सो अकबर बाबर के बेटे हो जाएंगे हुमायूं, हुमायूं के बेटे हो जाएंगे अकबर, और अकबर के जो साहबजादे हैं वो हैं जहांगीर, ठीक है। जहांगीर अकबर के साहबजादे हैं। उसके बाद फिर, अ, शाहजहाँ हैं, फिर औरंगज़ेब हैं, ठीक है। तो ये छः जो मतलब बादशाह हैं मुगलिया सल्तनत में, अ, इनका मतलब दौर बहुत ही अजीम है, ठीक है। सो अकबर के बारे में आपको क्या याद रखना है, इनका एक, एक जो इनका नेम याद रखना है कि ये इनका पूरा नेम क्या है, अबुल फथ जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, इनका ये पूरा नेम है अबुल फथ जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। 1556 में इन ये मतलब तख्त नशी होते हैं और 13 साल की उम, इनकी उम्र होती है, बिल्कुल, अ, बचपने में ही इनको मतलब तख्त नशीन कर दिया जाता है, बचपने में ही इनको मतलब बादशाहत मिल जाती है, ठीक है। और इनका दौर चलता है 1605 ईस्वी तक, जब, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया के अंदर मतलब आ जाती है और इंडिया के अंदर अपना सिक्का जमा देती है, ठीक। उसके बाद पांचवा यहाँ पे क्वेश्चन है, the capital of India shifted from Calcutta to Delhi in. जो हिंदुस्तान की जो कैपिटल है वो कलकत्ता से दिल्ली कब बनाई गई थी? देखिए 1911 तक जो इंडिया की जो कैपिटल थी वो कलकत्ता थी, उसके बाद 1911 के बाद से जो कैपिटल है वो दिल्ली है। सो 1911 के अंदर ही मतलब कलकत्ता से दिल्ली को मतलब सल्तनत बना दिया गया था, तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि दीन इलाही वाज फाउंडेड बाई। दीन इलाही को किसने फाउंड किया था? तो दीन इलाही को जो फाउंड किया था वो अकबर ने फाउंड किया था। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, the remains of an ancient Indian university as at. एक कदीम यूनिवर्सिटी के बाकियात किस यूनिवर्सिटी में आपको देखने को मिलते हैं? तो आपको ये नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर मिलेंगे। नालंदा ये जो बिहार में यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे मतलब आपको जो कदीम ज़माने में यूनिवर्सिटी होती हैं उस तरह की मतलब चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं नालंदा यूनिवर्सिटी में। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, Buddha was born in. Buddha की कहाँ पे पैदाइश हुई है? बुद्धा की जो पैदाइश होती है वो लुम्बिनी के अंदर होती है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, लुम्बिनी के अंदर इनकी पैदाइश होती है बुद्धा की। और इनकी जो वफ़ात होती है वो बुद्ध गया के अंदर इनकी वफ़ात होती है बुद्धा की, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, who was the founder of Mughal empire. Mughal empire के फाउंडर कौन है? मुगल एम्पायर के जो फाउंडर हैं वो बाबर हैं। इन्होंने 1526 में इब्राहिम लोधी को, जो लोधी सल्तनत के आखिरी बादशाह थे, उनको हराया था 1526 में, और तभी से मतलब मुगलिया सल्तनत की हिंदुस्तान के अंदर बुनियाद डाली थी, ठीक। उसके बाद अगला question, do and die slogan was advocated by. Do and die का ये जो स्लोगन है, ये जो नारा है, वो किसने दिया है? वो दिया है एम के गांधी ने, मोहनदास करमचंद गांधी ने। राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, टोडरमल वाज एसोसिएटेड विद। जो टोडरमल हैं ये किस चीज़ से एसोसिएटेड हैं? ये एसोसिएटेड है लैंड रिफॉर्म से, ठीक है। ये अकबर के यहाँ जो नवरत्न्स थे, नवरत्न्स थे, नवरत्न्स आप कहें उनको, सो जो नवरत्न्स थे अकबर के यहाँ नौ नवरत्न्स, उनमें से एक टोडरमल भी है। कुछ नव कुछ लोगों का ताल्लुक म्यूज़िक से था, कुछ का लिटरेचर से था, कुछ का रेवेन्यू वगैरह से था। सो जो टोडरमल है उनका जो ताल्लुक था अकबर के नवरत्नों में से, तो उनका ताल्लुक था लैंड रिफॉर्म से। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद अगला question, Brahmo Samaj was founded by. Brahmo Samaj को किसने फाउंड किया? ब्रह्मा समाज को जो फाउंड करने वाले हैं वो हमारे पास हो जाएंगे राजा राम मोहन राय। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी, राजा राम मोहन राय, ठीक। देखिए यहाँ पे बीजी तिलक का नाम आया है, बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ये कौन है, ये कौन सी शख्सियत है बाल गंगाधर तिलक? बाल गंगाधर तिलक ये भी मतलब फ्रीडम फाइटर हैं और इनका भी अपना एक हाथ है और इन्होंने मतलब एक मूवमेंट चलाया था और उस मूवमेंट की वजह से इन पे एक क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि होम, होम रूल मूवमेंट किसने चलाया था, होम रूल मूवमेंट किसको चलाया, किसने चलाया था? तो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसांट ने, दोनों ने मिलके मतलब होम रूल मूवमेंट चलाया था 1916 के अंदर, ठीक।
उसके बाद अगला question, the boundary between India and Pakistan was demarcated by. India और पाकिस्तान के दरमियान जो बाउंड्री लाइन है उसको किस नाम से जाना जाता है? उसको हम लोग आ, सर रेड क्लिफ के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो रेड क्लिफ जो लाइन है उसको हम लोग आ, ये इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में है। सो रेड क्लिफ जो बाउंड्री लाइन है वो इंडिया एंड पाकिस्तान के दरमियान में, ठीक। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। सो जो सर रेड क्लिफ थे तो उनके नाम पे मतलब ये बाउंड्री लाइन बनवाई गई थी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। देखिए बहुत सारी बाउंड्रीज़ हैं, पहली है रेड क्लिफ लाइन इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, दूसरी है मैकमोहन लाइन इंडिया और चाइना के दरमियान, तीसरी है हमारे पास डूरांड लाइन अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, चौथी है थर्टी एट पैरेलल लाइन, ये आपको North Korea and South Korea के दरमियान में ये बाउंड्री लाइन मिलेगी। उसके बाद फोर्टी नाइन पैरेलल लाइन है, ये आपको आ, अमेरिका और कनाडा के दरमियान देखने को मिलती है, यूएसए एंड कनाडा के दरमियान ये देखने को मिलती है। तो बहुत सारी बाउंड्रीज लाइन है, आप उनको याद करिए, ठीक है। आप अगर मेरा जीके का जो मतलब बैच है, जीके का जो मेरा क्रैश कोर्स है, अगर आप उसको ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है, तो इंशाअल्लाह आपको जीके में कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो बी ऑनर्स अरबिक का एग्ज़ाम हो जामिया का, या बी ऑनर्स पर्शियन का जामिया का एग्ज़ाम हो, या बीए इस्लामिक स्टडीज़ का हो, या फिर मतलब ए एम यू का हो, ठीक है। और बहुत ही मिनिमम फ़ीस है, मैं इंशाल्लाह इतने अच्छे अंदाज में आपको जी के पढ़ा दूंगा कि आपके सारे एग्ज़ाम वो कवर कर ले जाएगी, ठीक। ओके, अगला जो यहाँ पे क्वेश्चन है, Khilafat movement was started from. Khilafat movement की जो इब्तिदा हुई थी, अभी मैंने बतलाया था उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, Muslim League was formed in. Muslim League को कब तश्कील किया गया? तो मुस्लिम लीग की जो फॉर्मेशन हुई थी वो उन्नीस सौ छः के अंदर हुई थी और ढाका के अंदर, ठीक है। ढाका जो बांग्लादेश की कैपिटल है, वहाँ पे इसको, वहाँ पे इसकी तश्कील की गई थी, वहाँ पे इसकी बुनियाद पड़ी थी। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा उन्नीस सौ छः। और इसके जो मतलब फाउंडर हैं वो नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह हैं। तो कभी कभार फाउंडर के बारे में भी आ जाता है कि who was the founder of Muslim League. So Nawab Khwaja Salimullah इसके फाउंडर थे और उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये लीग टिकी थी, because उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर इंडिया और पाकिस्तान दोनों का बंटवारा हो जाता है, उसके बाद ये लीग पहुंच जाती है पाकिस्तान के अंदर, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question, the Quit India movement was organised in. अभी मैंने बतलाया था उन्नीस सौ बयालीस में इसको स्टार्ट किया गया था, तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, the main aim of East India Company was. East India Company का मेन मकसद क्या था, मेन मुद्दा क्या था? उन लोगों को ट्रेड करना था, ठीक है, उन लोगों को तिजारत करना थी। That's why यहाँ पे जो राइट ऑप्शन बनेगा वो डी हो जाएगा हमारे पास। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, who was the founder of city of Agra. देखिए जो मॉडर्न आगरा है उसको किसने बनाया था? उसको बनाया था सिकंदर लोधी ने। जो लोधी डायनेस्टी में जो बादशाह थे सिकंदर लोधी, उन्होंने मतलब मॉडर्न आगरा को बनाया था। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सिकंदर।
उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, Ahmad Shah Abdali invaded India in. Ahmad Shah Abdali ने इंडिया पे किस साल हमला किया था? तो अहमद शाह अब्दाली ने इंडिया पे नौ मरतबा हमला किया है। तो ये क्वेश्चन भी बनता है एग्जाम के अंदर के आ, कितने टाइम कितने मरतबा अहमद शाह अब्दाली ने इंडिया पे हमला किया था? तो नौ, नौ बार मतलब आ, हमला किया है। सत्रह सौ सैंतालीस से सत्रह सौ उनहत्तर का जो पीरियड है, ठीक है, इस पीरियड के दरमियान अहमद शाह ने अहमद शाह अब्दाली ने इंडिया पे मतलब हमले किए हैं और नौ बार हमले किए हैं, ठीक है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा none of these. None of these यहाँ पे राइट ऑप्शन बनेगा क्योंकि सत्रह सौ सैंतालीस सत्रह सौ उनहत्तर के बीच वाली जो डेट है वो यहाँ पे नहीं लिखी हुई है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास डी, ठीक। और एनीवे आप याद रखें कि महमूद गजनवी ने जो इंडिया पे हमले किए थे वो सत्रह बार किए थे, सेवनटीन टाइम्स, और अहमद शाह अब्दाली ने नौ बार हमले किए थे। सो ये मतलब फैक्ट आप याद रखें, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, Jahangir autobiography is known as. Jahangir की जो ऑटोबायोग्राफी वो किस नाम से जानी जाती है? उसको हम लोग तज़ के जहांगीरी के नाम से जानते हैं, ठीक। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। और जो बाबर नामा है उसको अबुल फजल ने लिखा है। अबुल फजल जो हिस्टोरियन थे बाबर के मतलब आ, बाबर के दरबार में, ठीक, तो उन्होंने बाबरनामा लिखा है। इसमें उन्होंने हिस्ट्री वगैरह बयान की है कि किस अंदाज़ में बाबर के ज़माने में मतलब रेवेन्यू सिस्टम था, किस अंदाज़ में मतलब बाबर के ज़माने में फ़ौज वगैरह का सिस्टम था, ठीक। और आलमगीर नामा ये आप कह सकते हैं कि औरंगज़ेब आलमगीर की औरंगज़ेब आलमगीर की ये बायोग्राफी है आलमगीर नामा, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, who succeeded Qutubuddin Aibak on the throne of Delhi. यानी कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो बादशाह कौन बने थे दिल्ली के सल्तनत पे या दिल्ली की हुकूमत को किसने संभाला था? तो अल्तमश ने संभाला था। इल्तुमिश या अल्तमश उर्दू के अंदर, इल्तुमिश इंग्लिश के अंदर और अल्तमश उर्दू के अंदर, ठीक। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, who is called the Nightingale of India. देखिए नाइटेंगल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो नाइटेंगल ऑफ इंडिया सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, who is the supreme commander of armed forces in India. Supreme commander कौन होता है? जो आर्म्ड फोर्सेस होती हैं इंडिया के अंदर, एयर फोर्स है, नेवी है और इसी तरीके से एक फोर्स और है, तो उनका मतलब सुप्रीम कमांडर कौन होता है? उसका सुप्रीम कमांडर होता है प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उसके सुप्रीम कमांडर होते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है चौबीसवां, the tenure of the vice president of India. Vice president का जो टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है? वो होता है पाँच साल का, ठीक है, पाँच साल का टेन्योर होता है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला question, what is the maximum maximum strength of Lok Sabha. Lok Sabha की मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी है? वो है पाँच सौ पैंतालीस is the maximum strength of Lok Sabha. Right option हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद Ain Akbari is written by. Ain Akbari को किसने लिखा है? ऐन अकबरी को जो लिखने वाले हैं वो हमारे पास हो जाएंगे अबुल फजल। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए।
उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, a passage to India is written by. Passage to India किसके थ्रू लिखी गई है? तो अ पैसेज टू इंडिया इसको लिखा है ई एम फॉस्टर ने। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए यहाँ पे अभी मैंने आप लोगों को बतलाया था कि बाबरनामा अबुल फजल ने लिखा है, तो ठीक है, तो राइट ऑप्शन ये नहीं है, बल्कि राइट ऑप्शन ये है कि जो बाबरनामा जो किताब है उसको ख़ुद बाबर ने लिखा है, ठीक है। ये बाबर की बायोग्राफी, आप बायोग्राफी कहिए या ऑटोबायोग्राफी कहिए, ठीक है। सो बाबरनामा जो किताब है उसको लिखा है बाबर ने, और जो ऐन अकबरी जो किताब है उसको अबुल फजल ने लिखा है, ठीक है। तो Ain Akbari is written by Abul Fazl और Baburnama is written by Babur. Babur ने खुद बाबरनामा लिखा है। और जो तज़के जो जहांगीर है, तज़के जहांगीर या आप कहिए आलमगीर नामा, ठीक है, तो उसको लिखा है मोहम्मद काजिम ने, ठीक है, मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम ने इसको लिखा है। सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात का जो पीरियड था तो उस दरमियान मतलब इसको लिखा गया है, ठीक है। तो ये तीन मतलब किताबें अभी मैंने आपको बताई थी। Baburnama is written by Babur himself, और उसके बाद ऐन अकबरी इसको अबुल फजल ने, और उसके बाद आलमगीर नामा इसको लिखा है मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम ने, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, Harry Potter is written by. Harry Potter ये किताब है, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है जे के रॉलिंग ने। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, हु इन्वेंटेड टेलीफोन। टेलीफोन को किसने इन्वेंट किया था, किसने ईजाद किया था? ग्राहम बेल ने ईजाद किया है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, Eden Garden stadium is in. Eden Garden stadium ये कहाँ पे है? ये आपको मिलेगा आ, कोलकाता के अंदर, ठीक है। सो देखिए मशहूर मशहूर स्टेडियम है, अगर आप उनकी बात करें, वानखेड़े स्टेडियम ये मुंबई के अंदर आपको मिलेगा, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम ये दिल्ली के अंदर मिलेगा, ईडन गार्डन ये कोलकाता के अंदर आपको मिलेगा, और M C stadium, M Chinnaswamy stadium ये आपको देखने को मिलता है बेंगलोर के अंदर, एम चिन्नास्वामी स्टेडियम, ठीक है। और इसके बाद और भी मतलब मशहूर स्टेडियम है उनको आप याद रखें, जैसे नरेंद्र मोदी स्टेडियम है ये आपको अहमदाबाद के अंदर मिलेगा, ठीक। उसके बाद अगला question, World Red Cross Day is celebrated on. World Red Cross Day को मनाया जाता है आठ मई को। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला question, Mother Teresa was born in. Mother Teresa की पैदाइश कहाँ हुई है? मदर टेरेसा की जो पैदाइश हुई है वो मैसिडोनिया में हुई है, मैसडोनिया या मैकेडोनिया में इनकी पैदाइश होती है। फिर बाद में ये इंडियन नेशनलिटी इख्तियार कर लेती हैं और बाद में इनको मतलब पीस के लिए नोबेल प्राइज़ भी मिलता है, ठीक। उसके बाद अगला यहाँ पे question, Shahnama Ferdowsi is based on. Shahnama Ferdowsi ये किन चीज़ों पे बेस्ड है? तो ये ancient history of pre Islamic Iran, ईरा ईरान की जो मतलब इस्लाम से पहले की जो हिस्ट्री थी, जो कदीम हिस्ट्री थी इस्लाम से पहले की ईरान की, तो उस पर ये किताब मतलब लिखी गई है शाहनामा फिरदौसी, फिरदौसी ने इसको लिखा है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन चौंतीसवां, Omar Khayyam is famous for writing. Omar Khayyam किस चीज़ के लिए फेमस है? तो आप इनकी किताब का नाम याद रख लें, रुबाइयात उमर खय्याम, तो आप खुद समझ जाएंगे कि रुबाई के लिए मशहूर है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी।
ओके, छत्तीसवां क्वेश्चन है, who wrote Persian famous book Gulistan and Bostan. Gulistan और बोस्ता ये किताब किसने लिखी है? तो इस किताब के जो राइटर हैं हमारे पास शेख सादी शिराज़ी ने इस किताब को लिखा है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। ये किताब बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। आ, इसके अलावा यहाँ पे गालिब साहब का नाम है, तो गालिब की जो दो मशहूर किताबें हैं वो ख़ुतूत के मजमूए हैं, ठीक है। एक उर्दू मुअल्ला है और एक दूसरी है ऊद हिंदी। तो ये मतलब दोनों पूछी जाती हैं, ऊद हिंदी और उर्दू मुअल्ला बार बार एग्ज़ाम में। उसके बाद अमीर खुसरू का यहाँ पे नाम आया है, तो अमीर खुसरू की चलिए बात कर लेते हैं। सो अमीर खुसरू, इनकी पैदाइश हुई है बारह सौ तिरपन में दिल्ली के अंदर। बारह सौ तिरपन में इनकी पैदाइश होती है और इनकी जो वफ़ात है वो तेरह सौ पच्चीस के अंदर दिल्ली के अंदर हुई, ठीक है। सो इनकी जो पैदाइश हुई बारह सौ तिरपन पाटियाली दिल्ली सल्तनत, और राइट now ये पाटियाली ये उत्तर प्रदेश के अंदर है। और इनकी जो वफ़ात हुई वो तेरह सौ पच्चीस के अंदर हुई है। और दिल्ली सल्तनत का इन्होंने मतलब मोस्टली जो पीरियड है दिल्ली सल्तनत का वो इन्होंने मतलब उसके अंदर रहे हैं। बिकॉज़ अगर आप देखें तो दिल्ली सल्तनत की जो इब्तिदा हुई है वो बारह सौ छः में होती है, ठीक है। और बाद में इख्तिताम जो होता है दिल्ली सल्तनत का वो पंद्रह सौ छब्बीस में होता है, जब बाबर मतलब मुगलिया सल्तनत की बुनियाद डालते हैं, ठीक है। सो अमीर खुसरू की पैदाइश होती है उन्नीस मई बारह सौ तिरपन पाटियाली दिल्ली सल्तनत का जो मतलब इलाका था उसमें इनकी पैदाइश होती है। और राइट नाउ ये पाटियाली आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगा, ठीक है। और वफ़ात होती है इनकी तेरह सौ पच्चीस में दिल्ली सल्तनत के अंदर। उसके बाद अगर आप इनका बर्थ नेम देखें तो अबुल हसन यामीनुद्दीन खुसरू इनका मतलब बर्थ नेम है, पैदाइशी नेम। और आप अगर इनसे जो रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं वो पहला क्वेश्चन तो इनकी वफ़ात और डेट ऑफ बर्थ को लेके और और क्या नाम है इनकी वफ़ात की डेट को लेके बनता है। दूसरा क्वेश्चन जो बनता है इनके असल नेम को लेके बनता है। सो मैंने बतलाया कि बारह सौ तिरपन में इनकी पैदाइश हुई और तेरह सौ पच्चीस में इनकी वफ़ात होती है। और इनका जो असल नेम है वो अबुल हसन यामीनुद्दीन खुसरू है। और दिल्ली सल्तनत का इन्होंने मोस्टली जो पीरियड है वो गुजारा है। और ये निज़ामुद्दीन औलिया के मतलब शागिर्द हैं। निज़ामुद्दीन औलिया जो बुज़ुर्गान दीन में से हैं तो उनके ये शागिर्द हैं अमीर खुसरू। और एक फैक्ट और है इनके बारे में, ये इनको वॉइस ऑफ इंडिया या इसी तरीके से पैरट ऑफ इंडिया या इसी तरीके से तोतिए हिंद भी कहा जाता है, ठीक है। सो पैरट ऑफ इंडिया या तोतिए हिंद या वॉइस ऑफ इंडिया इन्हें कहा जाता है। और फादर ऑफ उर्दू लिटरेचर भी इन्हें कहा जाता है अमीर खुसरू को। सो इतने सारे फैक्ट्स आप लोग इनके बारे में याद रखें। ओके, सो अगला यहाँ पे क्वेश्चन है सैंतीसवां, how many alphabets are in Persian. Persian में कितने, जो फ़ारसी जो ज़बान है उसमें मतलब कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ठीक है। सो देखिए जो फ़ारसी जो ज़बान है उसके अंदर आपको अल्फ़ाबेट्स जो देखने को मिलते हैं, ठीक, उसके अंदर आपको अल्फ़ाबेट्स मिलेंगे, बत्तीस अल्फ़ाबेट होते हैं पर्शियन ज़बान में। जो फ़ारसी ज़बान होती है उसमें आपको बत्तीस अल्फ़ाबेट देखने को मिलते हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखें तो इंग्लिश में छब्बीस अल्फ़ाबेट होते हैं, ठीक, और अरबिक में अट्ठाईस होते हैं और उर्दू के अंदर आपको जो अल्फ़ाबेट्स मिलेंगे वो आपको मिलेंगे छत्तीस अल्फ़ाबेट, ठीक। सो पर्शियन में बत्तीस, इसके अलावा इंग्लिश में आपको छब्बीस देखने को मिलते हैं, अरबिक में अट्ठाईस और उर्दू में आपको देखने को मिलेंगे छत्तीस अल्फ़ाबेट। ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन अड़तीसवां, Richter scale is use to register intensity of. जो रिक्टर स्केल होता है, ठीक है, वो किस चीज़ की शिद्दत को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? जो जो ज़लज़ले वगैरह आते हैं उनकी शिद्दत को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है थर्टी नाइन, और टोर्नाडो इज़ आर. टोर्नाडो क्या है? टोर्नाडो ये एक साइक्लोन है, ठीक है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद अगला question, pencil lead is made up of. जो पेंसिल होती है जिसे हम लोग लिखते हैं बुक्स वगैरह में, वो किस चीज़ की बनाई जाती है, वो किस चीज़ की मदद से मिलकर बनाई जाती है? ग्रेफाइट की मदद से मिलके बनाई जाती है। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। देखिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव ही मैंने आप लोगों के आप लोगों के लिए वीडियो बना के दी है। आई थिंक इसके अंदर अगर चालीस क्वेश्चन है तो मैंने आप लोगों को एक्स्ट्रा चालीस से ज़्यादा या पचास से ज़्यादा क्वेश्चन बतला दिए होंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं इसी तरीके से पाँच साल की बकिया वीडियोज़ आपके पास बना के भेजता हूँ, ठीक है, एज़ सून एज़ पॉसिबल। और देखिए जो बच्चे मतलब अरबिक का फॉर्म भरे हैं या उर्दू का फॉर्म भरे हैं जामिया इस्लामिया के लिए, तो वो साथ में BA HONS PERSIAN का भी भर दें, ठीक है, क्योंकि फॉर्म की डेट अभी आपके पास पच्चीस मई तक है। और होता ऐसा है कि कभी कभार पेपर टफ आ जाता है अरबिक का, तो अगर किसी का अरबिक में नहीं हुआ तो उर्दू में हो जाएगा, उर्दू में नहीं हुआ तो पर्शियन में हो जाएगा। तो चांस मिस ना करें, जो अपॉर्चुनिटी मिल रही है आपको उसको मिस ना करें। अगर आपका अरबिक में नहीं होता है तो आप उर्दू में ज़रूर मतलब आपका हो जाएगा, अगर उर्दू में नहीं हुआ तो पर्शियन में तो I am sure कि हंड्रेड परसेंट आपका होगा, ठीक है। और पर्शियन में जो सब्जेक्टिव के लिए जो क्वेश्चन आते हैं वो बहुत ही सिंपल आते हैं, ठीक है। आपसे पूछ लेंगे तालीम की अहमियत के बारे में लिखिए, आपसे पूछ लेंगे कि फ़ारसी ईरान पे मतलब एक मुख्तसर नोट लिखिए, ईरान के बारे में आप क्या जानते हैं एक मुख्तसर नोट लिखिए, फ़ारसी ज़बान की अहमियत पे एक मुख्तसर नोट लिखिए, ठीक है, या लाल किले के बारे में मुख्तसर नोट लिखिए, जामा मस्जिद के बारे में मुख्तसर नोट लिखिए, या इंडिया और ईरान के जो ताल्लुकात हैं उन पर एक मुख्तसर नोट लिखिए। तो इस अंदाज़ में क्वेश्चन बनते हैं जो फ़ारसी का पेपर होता है, पर्शियन का पेपर होता है जामिया में। So don't miss an opportunity which is knocking, ठीक है। जो कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है तो उसको मिस ना करिए, आप तीनों चीज़ों में फॉर्म फिल करिए और चाहें तो इस्लामिक स्टडीज़ में भी कर दीजिए, ठीक है। आपको मतलब सिर्फ एक सीट चाहिए जामिया में, फिर वो सीट आपको अरबिक में मिल जाए या उर्दू में मिल जाए या पर्शियन में, नो मैटर वाट, ठीक है। क्योंकि आपको मान लीजिए आपको अरबिक पढ़ना है, ठीक है, तो आप का अगर अरबिक में नहीं होता है तो आप उर्दू में भी रह के मतलब अरबिक पढ़ सकते हैं। आप वहाँ पे मतलब सब्सिडरी में अरबिक ले लीजिए, आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। ओके, और बातें इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से करूँगा। So for now share this video as much as possible. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।